Arab countries और इसराइल के संबंधों को अगर दो शब्दों में व्यक्त करना हो तो आप कह सकते हैं कि it's a complicated relationship. लेकिन इस कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में एक नॉर्मलाइज होने की खबर सामने आई है, जहां पर यह पता चला है, वो भी satellite images के जरिए, कि यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात के अंदर इजराइल का एक डिफेंस सिस्टम डिप्लॉय हुआ है। यानी कि यूएई और इजराइल के बीच में एक डिफेंस को लेकर डील हुई होगी और उस डील की बदौलत उन्होंने इजराइल का जो है एरियल डिफेंस सिस्टम खरीदा होगा एंड अभी वो जो है यूएई में डिप्लॉय किया गया है। देखिए, जब भी कभी डिफेंस को लेकर कोई डील होती है तो इसमें काफ़ी ट्रस्ट इन्वॉल्व रहता है और अगर Arab Countries और इसराइल के बीच में ट्रस्ट वर्ड को यूज़ किया जाए तो ये अपने आप में अचंभित करता है। इसराइल और Arab Countries की अगर पृष्ठभूमि आप थोड़ा सा भी जानते हैं तो आप समझ पा रहे होंगे कि जो न्यूज़ सामने आई है दो धुर विरोधियों के बीच में एक नई दोस्ती की, ये अपने आप में काफ़ी चौंकाती है। आज की वीडियो में इसको डिटेल से समझेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्राची, Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर मैं आप सभी का स्वागत करती हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं न्यूज़ से। तो देखिए, न्यूज़ क्या आई है कि citing satellite images, analyst says UAE deploys Israel made air defence system. यानी कि जो इजराइल और इंडिया की एक जॉइंट कोलैबोरेशन में एक डिफेंस सिस्टम बनाया गया था जिसका नेम है बराक 8। ठीक है, तो ये जो बराक 8 है ये बेसिकली जो यूएई है वहां पर बेसिकली डिप्लॉय हो रखा है, ऐसा satellite images बताती है। Here you can see the pictures also. Again दूसरा न्यूज़ देखेंगे तो और जो है थोड़ा सेंस बनेगा न्यूज़ का। Israel military cooperation with the UAE is revolutionary, says defence analyst. यानी कि ये जो इजराइल के मिलिट्री संबंध दिखाई दे रहे हैं यूएई के साथ, ये काफ़ी रिवोल्यूशनरी हैं। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? देखिए, अरब पेनिनसुला की जो कंट्रीज़ हैं उनके इसराइल के साथ संबंध बहुत ख़राब रह चुके हैं हिस्टोरिक रूप से, बल्कि इसराइल के साथ बहुत सारी कंट्रीज़ के राजनयिक संबंध भी नहीं रहे हैं, क्योंकि फ़िलिस्तीन के कॉज को जो है अरब पेनिनसुला की कंट्री सपोर्ट करती हैं और इसराइल फ़िलिस्तीन का मसला आप जानते ही होंगे एक बहुत लंबे समय से अनसुलझा हुआ मुद्दा है। इस फ़िलिस्तीन के कॉज के रहते हुए ये उम्मीद करना कि जो अरब पेनिनसुला की कंट्रीज़ हैं वो इजराइल का सपोर्ट करेंगे, ये अपने आप में बहुत ही आप कह सकते हैं डिफ़िकल्ट सी बात है, एक असंभव सी बात लगती है। लेकिन हाल फिलहाल में देखा जाए तो ये जो धुर विरोधी देश रहे थे ये अब जो है मिलिट्री टाइज को लेकर काम करने लग गए हैं, जहाँ पे डिफेंस सिस्टम की परचेज की बात सामने आ रही है। तो ये बहुत ही आप कह सकते हैं एक इंटरेस्टिंग, एक यूनिक सी न्यूज़ है। लेकिन जैसा एक कोट है कि जियोपॉलिटिक्स में ना तो कभी कोई किसी का सदैव के लिए दोस्त होता है और ना ही कोई कभी किसी का सदैव के लिए दुश्मन होता है। बहुत सारे फैक्टर्स पर निर्भर करता है कि कौन सी कंट्री कब किसके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाएगी और वो कब किसकी दुश्मन हो जाएगी। वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू हम इस बात में बहुत अच्छा एग्जाम्पल देते हैं। खैर, हम बात ये कर रहे थे कि इन दो कंट्रीज़ में देखिए दोस्ती फ़िलहाल दिखाई दे रही है। तो ये जो दोस्ती है ये कोई एक दिन में नहीं हो गई है, दरअसल काफ़ी लंबे समय से इन दोनों ही देशों के द्वारा प्रयास किए जा रहे थे। या फिर मैं ये कहूँ कि अरब पेनिनसुला में कुछ कंट्रीज़ में इसराइल के साथ रिश्तों को नॉर्मल करने की तरफ एक पहल जो है शुरू की गई थी, जिसके रिजल्ट्स अब हमें दिखाई देने लग गए हैं। यानी कि ना सिर्फ यूनाइटेड अरब अमीरात बल्कि कुछ और कंट्रीज़ ऐसी हैं जो अब इसराइल के साथ अपने रिश्तों को आगे बढ़ाना चाहती हैं, चाहे वो ट्रेड की बात हो या फिर डिफेंस की बात हो या फिर कल्चरल टाइज की भी बात हो। देखिए, अरब पेनिनसुला का जो एक अपना रिलीजियस फिलॉसफी है वो मैच नहीं करता है इसराइल के फिलॉसफी के साथ, क्योंकि फ़िलिस्तीन वाला एक मुद्दा वहाँ पर आता है। लेकिन इसके बावजूद अगर दो कंट्रीज़ आपस में हाथ मिला रही हैं तो ये देखिए दिखाता है कि जियोपॉलिटिक्स में किस तरह के चेंजेस जो है हमें दिखाई दे रहे हैं। इससे पहले मैं आपको वीडियो को डिटेल में पढ़ाऊँ, यहाँ पे एक और चीज़ समझ लेते हैं। यूक्रेन की तरफ से भी इसराइल को रिक्वेस्ट की गई थी कि वो ये जो टेक्नोलॉजी है उनको भी दे दे, लेकिन हाल फिलहाल में जेरूसलम का ऐसा कोई इरादा नहीं लगता है कि वो यूक्रेन को भी जो है इस तरह का सिस्टम देंगे, क्योंकि ऐसा करने का सीधा सीधा मतलब है रशिया के साथ अपने संबंधों को बिगाड़ना, जिसमें इसराइल अभी इंटरेस्टेड तो नहीं है। अच्छा, अब थोड़ा सा एक बात और समझ लेते हैं। इसराइल के बहुत अच्छे रिलेशनशिप हैं जो है वो है यूनाइटेड स्टेट के साथ, और यूनाइटेड स्टेट्स के बहुत अच्छे रिलेशनशिप हैं जो है अरब पेनिनसुला की कंट्रीज़ के साथ। तो जब दो धुर विरोधियों को बैलेंस करने की बात आती थी तो यूनाइटेड स्टेट ने ये करके दिखाया है, और इसके अलावा उन्होंने बेसिकली उस एक बीच के धागे का रोल भी निभा के दिखाया है, जिसमें उन्होंने Arab Countries को और इसराइल को साथ जोड़ने की बात की है। जैसे हाल ही में लेबनान के साथ इसराइल की एक डील साइन हुई है और विदाउट म्यूचुअल रिकॉग्निशन हुई है, और ये जो डील हुई है इसमें जो बेसिकली एक रोल अदा किया है वो यूएस ने किया है। एक मैरीटाइम डेमोक्रेशन डील जो है साइन हुई है हाल फिलहाल में। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, जैसे ही Israel air defence system deployed in Abu Dhabi, UAE Iran indicative reaction after the release of satellite photographs. ठीक है, तो जैसे ही हमें बेसिकली दिखाई दी है पिक्चर्स, तो यूएई ईरान, तो ईरान की तरफ से एक थोड़ा सा रिएक्शन देखने को मिला है। उन्होंने यूनाइटेड अरब अमीरात को ये कहा है कि आप इसराइल के ऊपर ज़्यादा डिपेंड मत होना, ये ठीक नहीं है। तो ईरान वाले मुद्दे पर हम बात नहीं करेंगे आज, क्योंकि वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाएगा।
हम बात करेंगे कि अरब कंट्रीज जो हैं उनके कैसे रिश्ते इजराइल के साथ नॉर्मलाइज होते दिखाई दे रहे हैं। शुरुआत हुई है इसकी satellite पिक्चर्स की वजह से। तो देखिए, सबसे पहले तो at Riyadh investors forum top Israeli bankers hail Saudi economy prospects, यानी कि देखिए इस तरह का एक आप कह सकते हैं इन्वेस्टर फोरम वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था। सऊदी अरब को लेके जो है इसराइल की तरफ से काफ़ी पॉजिटिव कमेंट वहाँ देखने को मिले। अगेन आप दूसरा देखेंगे, जो सच्चर हैं बेसिकली वो पहले ऐसे इजरायली एथलीट बन गए हैं जिन्होंने कम्पीट किया है सऊदी अरेबिया में। इस न्यूज़ से थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए कि अरब देशों के साथ संबंध किस हद तक खराब है कि अब 2022 30 अक्टूबर को जाके ये पहले एथलीट बने हैं जो सऊदी अरेबिया में जाके जिन्होंने कम्पीट किया है। अब देखिए, अगर हम बात करें इसराइल और यूएई के संबंधों की, तो अगस्त 2020 में यूएई, बहरीन और इसराइल ने अब्राहम समझौते पर दस्तखत किए थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है आपको समझने के हिसाब से भी, आपके mains की परीक्षा के हिसाब से भी और prelims के हिसाब से भी। तो देखिए, जैसे ही यूएई, बहरीन और इसराइल इन्होंने अब्राहम समझौते पर साइन किए, तो अब जाकर जो है इन कंट्रीज़ की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम इस समझौते का पालन करने के लिए, इसके अनुसार काम करने के लिए एक वचनबद्ध हैं। जैसे ही ये समझौता हुआ तो इजराइल के लिए खाड़ी के दो देशों के साथ कूटनीतिक संबंध स्थापित करने का रास्ता खुल गया था, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, फ़िलिस्तीन वाले कॉज की वजह से इजराइल के संबंध अच्छे नहीं थे अरब पेनिनसुला की कंट्रीज़ की वजह से, और ये संबंध कितने ख़राब थे आप इस बात से समझ सकते हैं कि बाकायदा अरब पेनिनसुला की कंट्रीज़ जो हैं और इसराइल जो है इसके बीच में वॉर हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कूटनीतिक संबंध स्थापित करने का एक रास्ता जो है यहाँ से खुला और बहुत जल्द ही जो मोरक्को और सूडान है उन्होंने भी इसराइल के साथ जो है अपने कूटनीतिक रिश्ते बहाल कर लिए थे। यानी कि जो अगस्त 2020 का समय था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। थोड़ा सा लोकेशन दोनों कंट्रीज़ की देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इजिप्ट पड़ता है और ये आप यहाँ पे येलो कलर का देखेंगे तो ये जो है इसराइल यहाँ पर पड़ता है। ये जो है आपका, आपका जो है एक पेनिनसुला पड़ता है। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आपका यूएई और ये आपका है सऊदी अरेबिया। तो ये दो कंट्रीज़ की फिलहाल हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ठीक बात है। इसके बाद देखिए, जब संयुक्त अरब अमीरात के अगर रिश्तों की हम यूएई के साथ बात करें तो मैंने आपको क्या बताया कि दोस्ती एक दिन में नहीं बनी है, धीरे धीरे इस पे काम हो रहा था। तो देखिए 2015 में इजराइल को अबू धाबी शहर में अपना पहला कूटनीतिक दफ्तर खोलने की औपचारिक इजाज़त दे दी थी। 2015 में ऐसा हो गया था, लेकिन उस टाइम पे ये जो ऑफिस था इसके पास कुछ खास रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं थी। जैसे ये जो कूटनीतिक कार्यालय था इसका जो काम था वो इंटरनेशनल जो रिन्यूएबल आ, हमारी आ, आप कह सकते हैं ऊर्जा एजेंसी थी उसमें इसराइल की भागीदारी में मदद करने तक सीमित था। मतलब बहुत ज़्यादा कुछ ऐसे खास रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं थे जो रिश्तों में कुछ बढ़िया काम करें। फिर ट्रंप प्रशासन के दौरान काफ़ी कोशिशें हुई। मैंने आपको बताया कि अमेरिका ने हमेशा जो है देशों के बीच में रिश्तों को नॉर्मलाइजेशन कराने में हेल्प की है। तो ट्रंप प्रशासन के टाइम पे कोशिश हुई और जल्द ही दोनों देशों ने अपने पूर्ण राजनयिक संबंध जो है स्थापित कर लिए थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब दो कंट्रीज़ के डिप्लोमेटिक टाइज ही नहीं है तो मतलब रिश्ते बहुत बुरी हालत में हैं। ठीक बात है, ये हुआ। इसके बाद आप कह सकते हैं कि धीरे धीरे करके बाकी की भी जो Arab Countries थी उनके साथ रिश्ते जो है अच्छे होने शुरू हुए इसराइल के। लेकिन यूएई ऐसी पहली कंट्री नहीं है जिसने इसराइल के साथ अपने रिश्तों को नॉर्मल करने की जो है शुरुआत की है। इससे पहले कुछ और कंट्रीज़ ने इस परिपाटी को शुरू कर दिया था। जैसे अभी हम जो अपना वीडियो है इसमें देखेंगे इसराइल और अरब देश। तो सबसे पहले जो मिस्र और इसराइल है इसको थोड़ा सा जो है डिस्कस करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि ये जो है आपका इसराइल है, ये इजिप्ट है यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक लोकेशन बनती है। रेड सी यहाँ पे है, स्वेज कैनाल यहाँ पे है, ठीक है। तो बेसिकली जो इजिप्ट है ये आप कह सकते हैं जो यहाँ पे एक छोटा सा ये पेनिनसुला आपको दिखाई देता है, ये लिंक करता है इस दो एरिया को, तो वैसे भी इंपॉर्टेंट लोकेशन है। तो इजिप्ट यानी कि मिस्र बेसिकली इसराइल के साथ कूटनीतिक संबंध स्थापित करने वाला संयुक्त अरब जो अरब अमीरात है उससे पहले देश है। यानी कि यूएई इकलौता ऐसा देश नहीं है जिसने राजनयिक संबंध स्थापित कर लिया। मिस्र बेसिकली ऐसा कर चुका है और ये कब कर चुका है? ये 1979 में ही कर चुका है। 1979 में मिस्र ने कैंप डेविड में इसराइल के साथ एक शांति समझौते पर जो है दस्तखत किए थे और उसके बाद जो है इन्होंने अपने रिश्तों को नॉर्मल बनाना शुरू किया था। अभी फ़िलहाल की वर्तमान की बात करें तो जो मिस्र है वो एक ईएमजी और एजीपी जो पाइपलाइन है इनके जरिए इसराइल को से जो है हर दिन लगभग 700 क्यूबिक फुट गैस का आयात करता है, ठीक है। तो एनर्जी के लिए इस पर डिपेंड है, इसलिए दोनों देशों के रिश्तों में एक ऊर्जा पहलू भी हमें दिखाई देता है। 2021 की बात करें तो इसराइल के पूर्व प्रधानमंत्री जो थे नफ्ताली बेनेट, उन्होंने मिस्र का दौरा किया था और उस दौरे के बाद दोनों देशों के बीच कारोबारी और सुरक्षा से जुड़े कुछ प्रतिनिधि मंडल थे, उन्होंने भी फिर एक दूसरे का दौरा किया था। कुछ महत्वपूर्ण समझौतों पर जो है बातचीत भी आगे बढ़ाई गई थी। इसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट कंट्री आती है इसराइल के कंटेक्स्ट में जॉर्डन। तो देखिए 1994 में, ठीक है, इसराइल और जॉर्डन ने शांति समझौते पर जो है सम, साइन जो है कर लिए थे, लेकिन उसके बाद से रिलेशनशिप्स में इनके ज़्यादा प्रगति देखने को नहीं मिली थी। तो आप देखेंगे 1994 में ही जॉर्डन के द्वारा तो कुछ कदम उठाए गए थे, बट एज सच कुछ काम नहीं हुआ। जो ट्रेड था वो भी काफ़ी कम वॉल्यूम का रहा था, कुछ खास मतलब चीज़ें नहीं हो पाई। जॉर्डन और इसराइल का देखिए एक दूसरे को जो निर्यात था वो काफ़ी कम था, कुल निर्यात का केवल 0.5 फीसद और 1.5 परसेंट, जैसा कि मैंने आपको बताया। दरअसल जॉर्डन के साथ दिक्कत ये है कि उसको ये भय लगता है कि इसराइल अपनी सीमा से लगने वाले जो जॉर्डन के इलाके हैं, जैसे दो इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, जॉर्डन घाटी और मृत सागर क्षेत्र, उनको अपने में मिला सकता है। देखिए इसराइल ने वेस्ट बैंक, गोलन हाइट्स, ठीक है, और जो आपकी गाजा पट्टी है, इसको लेके जो ऑलरेडी अब विवाद चल रहा है, जेरूसलम को लेके जो विवाद चल रहा है, और जो वॉर हुए थे अरब की जो कंट्रीज थी और इसराइल के बीच में, उसके टाइम पे जो है इसराइल के द्वारा कुछ भूमि कैप्चर कर ली गई थी, हालांकि बाद में छोड़ा गया था। तो इस वजह से इसराइल की एक अपनी ताकत है, इसराइल का अपना टेक्नोलॉजी के मामले में एक नाम है विश्व में, तो इन सारी चीज़ों की वजह से जॉर्डन ज़्यादा खुल के इसराइल के साथ नहीं रह पाता है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि कहीं हमारा एरिया जो है उनके द्वारा कैप्चर ना कर लिया जाए। इसके बाद बात करते हैं इसराइल और संयुक्त अरब अमीरात की साझेदारी की, जिसको लेकर हमने बेसिकली वीडियो बनाई है। तो हमने देखा यूएई से पहले भी इजिप्ट हुआ, जॉर्डन हुआ, इन कंट्रीज़ के द्वारा जो है कुछ कुछ काम किया जा रहा था, और हमने देखा लेबनान के द्वारा भी, भी हाल ही में एक डील जो है साइन की गई है। इसके अलावा हम देख रहे हैं सऊदी अरब के साथ भी इसराइल के संबंध थोड़े अच्छे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे एक चीज़ थोड़ी सी और ध्यान रखिएगा, अगर हम पब्लिक के पर्सपेक्टिव से बात करें तो जो अरब कंट्रीज़ की जो जनसंख्या है वो एक्चुअली बहुत ज़्यादा अभी इस चीज़ को लेकर आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा इंकरेज नहीं करती है इसराइल के साथ संबंधों को लेकर, क्योंकि वहाँ का जो आप कह सकते हैं शासक वर्ग है वो अपनी तरफ से काम कर रहा है। पब्लिक सेंटिमेंट्स की बात करें तो वो इतने पॉजिटिव अभी नहीं हैं। तो जब तक पूरे के पूरे पब्लिक सेंटिमेंट्स नहीं चेंज होंगे तो चीज़ें बहुत बड़े लेवल पर नहीं जा पाती हैं। बट जैसा कि आपको पता है कि अ, कुछ अरब कंट्रीज़ में भी, भी मोनार्की है, तो वहाँ पर फैसले उनके द्वारा ही लिए जाते हैं। ठीक बात है, just on a side note. तो देखिए मिस्र और जॉर्डन की तुलना में जो यूएई है और जो इजराइल है, उनके बाद जैसे ही सामान्य कूटनीतिक संबंध स्थापित हुए तो दोनों देशों के बीच रिश्ते बेहतर हुए हैं, उच्च स्तरीय दौरे हुए हैं, व्यापार, निवेश और तकनीकी समझौते हुए हैं, यहाँ तक कि सांस्कृतिक संपर्कों के जरिए भी रिश्ते काफ़ी आगे तेजी से बढ़े हैं। जैसे जॉर्डन और इजराइल में जब समझौता साइन हुआ तो उसके बाद उतनी जो है डेवलपमेंट नहीं देखी गई, लेकिन उसके उल्टा यूएई और इसराइल के संबंधों में समझौता साइन होने के बाद से काफ़ी तेज़ी से जो है डेवलपमेंट देखी गई है।
जैसे सबसे पहले बात करते हैं व्यापारिक जो है संबंधों पर, क्योंकि ट्रेड किसी भी दो कंट्रीज के बीच रिश्तों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अब्राहम समझौते पर जब दस्तखत हुआ, उसके एक साल के भीतर ही इजराइल और जो संयुक्त अरब अमीरात है उनके बीच व्यापार 90 करोड़ डॉलर तक पहुंच गया था। और 2022 की अगर पहली तिमाही की बात करें तो द्विपक्षीय जो व्यापार था उसने 1.5 अरब डॉलर का आंकड़ा जो है पार कर लिया था। तो जहां जॉर्डन के साथ व्यापार काफ़ी कम था, वहां इनके साथ काफ़ी अच्छा व्यापार है। फिर जून 2022 में देखिए मुक्त व्यापार समझौते पर भी साइन किया है, राइट। और लक्ष्य ये रखा है कि अगले पाँच साल में हम आपस में 10 अरब डॉलर का जो है व्यापार करेंगे, उस लेवल तक इसको लेकर जाएंगे। सितंबर 2020 में दोनों देशों ने बैंकिंग और वित्त से जुड़े प्रोटोकॉल पर भी दस्तखत किए थे ताकि साझा निवेश बढ़ाया जा सके। इसके अलावा मार्च 2021 में, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, संयुक्त अरब अमीरात ने इजराइल में इन्वेस्टमेंट करने के लिए 10 अरब डॉलर के एक फंड का भी ऐलान किया था। यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, यूएई के भारत के साथ भी संबंध काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, गहरे हो रहे हैं और यूएई बहुत सारे मुद्दों पर भारत के साथ मिलकर काम कर रहा है। भारत के इजराइल के साथ भी संबंध बहुत अच्छे हैं। तो कल को इजराइल, यूएई और भारत ये तीनों कंट्रीज मिलकर काफ़ी कुछ अच्छा कर सकती हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर। और इस मुद्दे को हम थोड़ा सा पढ़ेंगे भी, पहले जो है हम यूएई और इजराइल के बीच में चीज़ों को देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इसके बाद एक बड़ा कारोबारी जो है समझौता हुआ था, जहाँ पर बेसिकली जो अबू धाबी की मुबादला पेट्रोलियम थी उसने one point one point one dollar रकम से इजराइल का जो समुद्री क्षेत्र में स्थित तमर प्राकृतिक गैस के कुएं हैं वहाँ की 22% हिस्सेदारी को खरीदा था। तो देखिए इस तरह के फैक्ट्स आपको याद तो रहेंगे नहीं, एक आइडिया इससे हमें मिलता है कि किस तरह से चीज़ें काम चल रही है। दूसरा, जैसे तमर प्राकृतिक गैस के कुएं, अब ये जो तमर आपने वर्ड सुन लिया है इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए ये कहाँ पे है, क्योंकि कई बार क्या होता है ना prelims में इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपको हेल्प कर देती है। न सिर्फ व्यापारिक संबंध बल्कि जो प्रतिनिधि मंडल के दौरे होते हैं उन पर भी काफ़ी काम किया जा रहा है दोनों कंट्रीज के बीच में। सितंबर 2022 में संयुक्त अरब अमीरात का एक प्रतिनिधिमंडल जो था वो तल अवीव स्टॉक एक्सचेंज और अबू धाबी ग्लोबल मार्केट द्वारा मिलकर जो एक बेसिकली कारोबारी मंच आप कह सकते हैं आयोजित किया गया था, उसमें शिरकत की थी। इजराइल का एक प्रतिनिधिमंडल 2021 में दुबई में हुई साइबर टेक ग्लोबल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने आया था, जिसमें काफ़ी उच्च लेवल के अधिकारियों ने बेसिकली आप कह सकते हैं भागीदारी की थी। तो देखिए 20 मंत्री स्तरीय दौरे हो चुके हैं और एक बड़ा दौरा तब हुआ था जब इजराइल के राष्ट्रपति इसाक हर्जोग संयुक्त अरब अमीरात गए थे। पूर्व प्रधानमंत्री जो नफ्ताली बेनेट थे वो भी जून 2022 में जो है यूएई गए थे। इसके अलावा सांस्कृतिक संबंधों की बात करते हैं तो अब्राहम समझौता, this is the milestone between two countries. जब ये समझौता साइन हुआ तो चीज़ें बेहतर हो गई। तो जैसे ये समझौता साइन हुआ, इसराइल के लगभग साढ़े चार लाख पर्यटक जो हैं वो यूएई आ चुके हैं, यानी कि पीपल टू पीपल कनेक्शन पे भी धीरे धीरे जो है काम चल रहा है। इसके बाद अक्टूबर 2020 में दोनों देशों ने एक ऐसे समझौते को साइन किया था कि जो दोनों देश के नागरिक हैं, अगर वो घूमने फिरने और कारोबार के मकसद से आए तो बिना वीज़ा के भी आ सकते हैं। वीज़ा ऑन अराइवल वाला सिस्टम है। और संयुक्त अरब अमीरात ऐसा पहला अरब देश है जिसे इजराइल ने ऐसी रियायत दी है। UAE is the first country अगर हम अरब पेनिनसुला की बात करें तो। ठीक है, सांस्कृतिक संबंधों को और मजबूत बनाने के लिए 2021 में पहला इजरायली सांस्कृतिक संस्थान एजुकेशन हिब्रू इंस्टीट्यूट ये भी बेसिकली खोला गया था। तो मैंने आपको क्या बताया, डिफेंस, ट्रेड, इसके अलावा जो रिप्रेजेंटेटिव कुछ लोग हैं, पीपल टू पीपल कनेक्शन है, कल्चरल कुछ टाइज हैं, इन सबको लेकर देखिए दोनों कंट्रीज में काम किया जा रहा है। अब बात करते हैं इसराइल, यूएई और इंडिया के त्रिकोण की, क्योंकि मैंने आपको बताया इंडिया के इन दोनों कंट्रीज के साथ काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप हैं। तो पिछले साल इन तीनों देशों ने अपना पहला त्रिपक्षीय समझौता जो था उस पर साइन किया था, जिसमें बेसिकली इसराइल की जो कंपनी थी कोपिया, वो संयुक्त अरब अमीरात की बड़ी परियोजना के लिए भारत में रोबोट से चलने वाली सौर ऊर्जा की सफाई की जो एक तकनीक थी उसका उत्पादन करेगी। इसराइल की कंपनी भारत की तकनीक को उत्पादन करेगी और यूएई के लिए करेगी। ठीक है, तो ये एक समझौता हुआ था। अवसर की संभावनाएं तलाशने के लिए दुबई में स्थित जो भारतीय कारोबारी है, जो पेशेवर परिषद है, उन्होंने साल की शुरुआत में एक बड़े इजरायली प्रतिनिधिमंडल की मेजबानी भी की थी। इजराइल के अधिकारियों का ये अनुमान है कि आने वाले टाइम में तीनों देशों के रिश्तों में जैसे जैसे मजबूती बढ़ेगी तो जो आपसी व्यापार है वो 2030 तक 110 अरब डॉलर तक पहुंच सकता है। तो ट्रेड में काफ़ी अच्छा काम जो है तीनों कंट्रीज़ कर सकती हैं, क्योंकि तीनों तीनों कंट्रीज़ के अपने अपने कुछ स्ट्रेंथ एरियाज हैं और वो उसमें जो है मिलकर सहयोग कर सकती हैं। ये देखिए यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद देखिए इजराइल का जो एशिया चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रतिनिधि हैं उनसे भी विचार विमर्श जो है शुरू हुआ था, ताकि काफ़ी सारे क्षेत्रों पर जो है काम हो सके। तो एक कंक्लूजन क्या निकलता है? कंक्लूजन ये निकलता है it's a very good start. जितना ज़्यादा देशों के बीच में फ्रेंडली रिलेशंस होंगे उतना ज़्यादा आप कह सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पर ट्रेड को लेकर, पीस को लेकर चीज़ें अच्छी होंगी, क्योंकि बातचीत हो पाएगी और किसी भी कंट्री के सामने ये डायलेमा नहीं रहेगा कि अगर मैं इसका दोस्त हूँ तो उसका दोस्त कैसे बनूँ। हर किसी के बीच में अगर रिश्ते अच्छे होंगे तो ये हर एक के लिए अच्छा होता है। और अगर हम स्पेसिफिकली इन तीन कंट्रीज़ के बीच में बात करें तो बेसिकली ये जो तीनों देश हैं ये अपने जैसे विचार वाले अन्य देशों के साथ जैसे भारत, अमेरिका, जापान, दक्षिण कोरिया और सिंगापुर को भी इसमें जोड़ सकते हैं। और जैसे एक फोरम बना था आई टू यू टू पहल, जिसमें कौन-कौन थे या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस पे इस बार UPSC में क्वेश्चन भी पूछा गया था। आई टू यू टू पहल जैसे जो बहुपक्षीय मंच है उनका भी लाभ उठाया जा सकता है। देखिए जब एक मंच पर ज़्यादा फ्रेंडली रिलेशनशिप वाले जो देश है वो अपनी बात रखेंगे तो ज़्यादा प्रभावी होगी। तो भारत अगर यूएई, इजराइल, सिंगापुर, जापान इन सब के साथ मिलकर काम करेगा तो भारत के द्वारा उठाए गए मुद्दों को ज़्यादा तवज्जो दी जाएगी, ज़्यादा बेहतर सुना जाएगा। और ऐसा करके धीरे-धीरे कुछ एग्रीमेंट साइन करके डिफेंस में और ट्रेड में काफ़ी बेहतर लाभ जो है भारत के द्वारा भी उठाए जा सकते हैं। तो इस तरीके से एक विन विन वाली सिचुएशन यहाँ पे रह सकती है। तो this is all about the class. आज हमने पढ़ा कि कैसे यूएई और इजराइल एक अच्छे संबंधों के साथ आगे बढ़ रहे हैं। This is a very interesting news actually. अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। बहुत जल्द मिलूंगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।